एक गाव में एक गरीब किसान उसकी पत्मी और बेटी रहा करते थे वो बहुत ही गरीब थे इसी बात से उसकी पत्मी और वो उसकी बेटी चर्चडे से रहने लगे एक दिन उसकी पत्मी उससे कहती है देखो जी घर में कुछ खाने को भी नहीं है मैं यहां कह रही थी कोई काम धंदा ही कर लो जिससे चार पैसे आ सके तुम सही कह रही हो मुझे बाहर जाकर कोई काम देखना चाहिए तभी रामो अपने घर से बाहर जाता है फिर रास्ते में उसकी मुलाकात एक आदमी से होती है तुम कुछ परिशान लग रहे हो क्या हुआ अब मैं क्या बताओ मेरे घर में कुछ खाने को भी नहीं है और कोई काम भी नहीं है तुम एक काम करो हमारे गाओ के सेट के पास जाओ और अपनी कहानी सुनाओ वो तुम्हारी मदद जरूर करेगे क्या सच में तो फिर ठीक है भाई में अभी उसके पास जाता हूँ उस आदमी की बात सुनकर रामू वहां से उस सेट के घर को चल जाता है सेट और उसका बेटा अपने घर में होते हैं तभी किसान वहां पहुँचता है राम राम सेट जी राम राम कौन हो तुम में तो तुम्हें नहीं जानता सेट जी मुझे बबलू ने यहां भेजा है मैं बहुत गरीब किसान हूँ मेरे घर में कुछ खाने को भी नहीं है आप मेरी मदद काजिये सेट जी अगर आप महरबानी करके मुझे कोई नौकरी दे दे तो मेरे परिवार का पेट पर जाएगा मैं बहुत उम्मीद लेकर तुम्हारे पास आया हूँ प्लीज मेरी सहायता कीजिए पापा आप इसको यहां से भगाए सोनू में बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ ऐसे लोगों को तुम लोग पैसो के लिए कुछ भी कर सकते हो मैं तुम्हें कोई नौकरी नहीं दे सकता चले जाओ यहां से बेबस किसान दुखी होकर वहां से चला जाता है पापा ऐसे फटीचर लोगों को में बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ तुमने उसे बाहर निकाल कर बहुत अच्छा किया ऐसे लोगों के साथ ऐसा ही करना चाहिए मम्मी पापा ने इतनी देर क्यों लगा दी बेटा तेरे पापा काम धुंदने गए है काम लेकर ही वापस आ जाएंगे तुम चिंता मत करो वो आते ही होगा हुआ जी बड़ी देर लगा ली आपने कोई काम मिला या नहीं दी सीता हमारी किस्मत में धक्के खाना ही लिखा में एक सेट के पास गया था उन्होंने मुझे भगा दिया कोई बात नहीं जी सभी लात मारते हैं आज हमारी किस्मत खराब है इसलिए कोई हमारा साथ नहीं दे रहा है अरे सेट जी आप बारिश में मत भीगिए आप बीमार हो जाओगे मेरे घर के अंदर आजाओ बारिश चली जाए तब चली अरे ये तो ही है जिसे में नोकरी से निकोल दिया था सेट जी ये मेरा घर है यहां आपको कोई परेशानी नहीं होगी सीटा देखो कौन आया है जल्दिया तभी उस किसान की बेटी और उसकी पत्मी वहां आती है और उसकी बेटी बोलती क्या हुआ पापा जी आपके साथ यह कोन है एक बेटा ये वही सेट जी है जिनके घर पर में नोकरी मांगने गया था बेचारे बाहर बारिश में भीग रहे थे नमस्ते अंकल जी नमस्ते नमस्ते अरे सेट जी चाए पीती जाए नहीं भाभी जी चाए रहने दीजिए बारिश रुक गई है मुझे बहुत जरूरी काम है मैं चलता हूँ और तुम कल से काम पर आ जाना मैंने तुम्हें अपने काम पर रख लिया है तुम बहुत अच्छे इंसान अरे सेट जी चाए पीती जाए नहीं बहन चाए रहने दो मुझे बहुत जरूरी काम है मुझे पहुचना होगा तुम कल से दुकान पर आ जाना ठीक है ठीक है जैसी आपकी मर्जी चाहिए सेट जी ने आपको नौकरी दे दी तुम सही कह रही है सेट जी उतने बुरी नहीं जितनी हम सोच रहे थे उन्होंने नौकरी दे कर बहुत अच्छा काम किया इस कहानी से हमें यह सिख मिलती है कर भला हो भला